हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब? सिंप्लीफाई Law में आप सभी का स्वागत है। पिछले सेशंस में हमने Judicial Plan of 1772 और 1774 को बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं प्लीज़ देख लीजिएगा, काफ़ी सिंप्लीफाइड वे में समझाने की कोशिश की है। इस लेक्चर को जानने से पहले उन प्लान्स को समझना ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो प्लान्स हैं जैसे कि 1774 का प्लान ये 1772 के प्लान पर बेस्ड है, ये 1780 का प्लान जो है ये सेवेंटी, अ, 1704 में जो भी डेफिशिएंसीज थे, जो भी डिफेक्ट्स थे, उन्हें करेक्ट करने के लिए बनाया गया है। इसलिए हर एक प्लान का जानना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और comment सेक्शन में आपको उन वीडियोज़ की लिंक मिल जाएगी, सो प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये session judicial reforms in plan 1780। Judicial Plan of 1780, first Indian civil code prepared. Title में ही ये मेंशन करने का मोटिव ये है कि ये बताना आपको कि इसी प्लान के अंदर हमें हमारा इंडिया का पहला सिविल कोड मिला था या प्रिपेयर किया गया था। ठीक है, देखिए Warren Hastings knew that the Judicial Plan of 1774 ये परफेक्ट नहीं है, इसीलिए वॉरेन हेस्टिंग को एक और एक चांस मिला। देखिए Warren Hastings again got the chance, he made changes to the Judicial Plan of 1774। Again got the chance इसलिए कहा गया है क्योंकि जब 1772 का प्लान बना था उसमें कुछ फॉल्ट्स दिखे, अ, वॉरेन हेस्टिंग को, इसीलिए वो 1774 का प्लान उन्होंने बनाया। 1774 का प्लान उन्हें पसंद नहीं आया तो वो 1780 के प्लान की तरफ बढ़ गए। तो यहाँ पे 1718 के प्ला-, 80 के प्लान के थ्रू उन्होंने जो भी 1774 में चीज़ें बची थी, चेंजेस करने थे, वो उन्होंने इस प्लान के थ्रू की है। On April 11 1780 new plan was introduce. तो ये जो Judicial Plan of 1780 है कब इंट्रोड्यूस किया गया? 11 अप्रैल 1780। क्विक रिवीजन कर लेते हैं आगे बढ़ने से पहले। देखिए Judicial Plan of 1772 में हमने स्मॉल कॉज अदालत देखी थी, मोफ्यूसल अदालत देखी थी, जिसके अंदर सिविल और क्रिमिनल जो है, मोफ्यूसल दीवानी अदालत, मोफ्यूसल, अ, निज़ामत अदालत या फौजदारी अदालत, वो हमने डिस्कस किया था। सदर अदालत डिस्कस किए थे, उसमें भी सिविल कोर्ट क्रिमिनल कोर्ट हमने देखा था। ठीक है, उसके बाद में हमने देखा था कि, अ, अ, जो कह सकते हैं एक सुपरविजन के तौर पर या फिर सिविल कोर्ट की जज के तौर पर ऐसे बहुत सारे फंक्शंस कलेक्टर को दिए गए थे और वो एक, अ, करप्ट बनते जा रहे थे, करप्शन कर रहे थे अपने ऑफिसेस में, इसीलिए उन्हें अपने पोस्ट से फायर कर दिया गया था। तो यहाँ पे Judicial Plan of 1774 में सबसे पहला चेंज इन्होंने यही किया है कि कलेक्टर्स की पोस्ट पर एक इंडियन ऑफिसर को बिठा दिया है, जो जिसे दीवान कहा जाता है, ठीक है, उन्हें अपॉइंट किया है ताकि ये जो करप्शन कर रहे थे, ये जो कलेक्टर्स जो कि इंग्लिश सर्वेंट्स थे बेसिकली, तो उन्हें हटाया गया था। न्यू मेन रिफॉर्म जो इस प्लान के अंदर वो हुआ था वो था establishment of the provincial council. इस प्रोविंशियल काउंसिल को बनाया गया था। ये जो प्रोविंशियल काउंसिल है ये मोफ्यूसल अदालत जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल की अदालत थे और जो सदर अदालत थे, जो एपेक्स कोर्ट्स थे, इन दोनों के बीच का लिंक या इन दोनों के बीच का जो ब्रिज का काम था ये प्रोविंशियल काउंसिल करते थे। मुफस्सिल अदालत से जो भी अपील जाते थे वो सबसे पहले प्रोविंशियल काउंसिल पे जाते थे और प्रोविंशियल काउंसिल के बाद जो भी अपील थे वो फिर सदर अदालत में जाते थे। तो इस तरह से कुछ चेंजेस हैं। एक डिटेल वीडियो है इनके ऊपर, जैसे कि मैंने कहा आपको लिंक मिल जाएगी comment सेक्शन या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए इस प्लान को देखते हैं। As per this plan of 1780 judicial and executive functions जो है, जो हमें पिछले प्लान्स में मिक्स तरह से दिखाई दे रहे हैं कि एग्जीक्यूटिव भी जुडिशरी के काम कर रहा है, जुडिशरी भी एग्जीक्यूटिव के काम कर रहा है, यहाँ पे ऐसा नहीं है। इस प्लान के अंदर जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव दोनों ऑर्गन्स को सेपरेट कर दिया गया है। जैसे कि अदालत जो है ये सिर्फ सिविल जस्टिस करेगी, रेवेन्यू रिलेटेड काम नहीं करेगी, और प्रोविंशियल काउंसिल जो है ये जुडिशरी रिलेटेड काम नहीं करेगी, सिर्फ रेवेन्यू रिलेटेड काम करेगी। जो भी कलेक्शन एंड रेवेन्यू के केसेस हैं वो सिर्फ हैंडल ये प्रोविंशियल काउंसिल करेगी। ठीक है, दोनों अपने अपने कामों का काम करेंगे, एक दूसरे के मामले में इंटरफियर नहीं करेंगे। But with this plan the problem was that कि जो एरिया है वो वास्ट था और अदालत थे, जो अदालत इस्टाब्लिश्ड थे वो बहुत कम थे to administer those large areas over. और इसी वजह से ना केसेस ज़्यादा हो रहे थे, टाइम कम पड़ रहा था विद द जजेस एंड दस अरियर्स जो है बहुत आ रहे थे एडमिनिस्ट्रेशन में, जुडिशरी में। तो ये प्रॉब्लम था मेन इस प्लान के साथ या इस आ, हम कह सकते हैं रिफॉर्म के साथ। सेकेंड प्रॉब्लम ये था कि विटनेसेस को बहुत ट्रैवल करना पड़ रहा था टू रीच दी अदालत ओवर। फॉर एग्जांपल जैसे कि आ, पूरे बिहार में एक ही अदालत थी, जिसकी वजह से लोग ये समझ रहे थे कि ये बेटर है कि हम केसेस ही फाइल ना करें, ठीक है, जिससे जस्टिस डिले हो रहा है, फिजिकल हरासमेंट भी हो रही है, waste of money, waste of time, इससे बेहतर ये है कि हम कोर्ट मतलब जो केसेस हैं वही फाइल ना करें। So as per the judicial plan cases up to hundred, सौ रुपये तक के जो भी केसेस थे छोटे मोटे हम कह सकते थे, जो लिटिगेंट है उसके आसपास जो रहने वाला पर्सन है, बेसिकली ये ज़मींदार वगैरह होते हैं ना, उन्हें ये केसेस बेसिकली रेफ़र किए जाते थे। लेकिन इससे पहले क्या करना पड़ता था, कंपलसरी होता है कि अदालत में आप पहले क्या करो, अपनी केस फाइल करो, रजिस्टर करो, बाद में क्या किया जाएगा, आप जो लिटिगेंट है उसके आसपास का जो भी ज़मींदार या जो भी पब्लिक ऑफिसर होगा उससे केस रेफ़र कर दी जाएगी to settle the dispute over. Second problem ये था कि ये जो पर्सन जज का रोल कर रहा था वो एज अ ऑनररी जज करके काम कर रहा था और उसे कोई सैलरी नहीं दी जा रही थी। ठीक है, तो बेसिकली जैसे कि मैंने कहा ज़मींदार या जो पब्लिक ऑफिसर थे यही ऑनररी जज करके काम कर रहे थे और उन्हें कोई सैलरी नहीं मिल रही थी। इसकी वजह से ये ज़मींदार क्या कर रहे थे, इन्हें मौका मिल गया था करप्शन करने का। ठीक है, अब ये डिस्प्यूट सेटल कर रहे हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा काम कर रहे हैं बिना किसी सैलरी के एंड ऑल, तो ये अपना कुछ फ़ायदा तो ज़रूर देखेंगे। तो ये ऐसे बीच में कुछ कमीशंस वगैरह करने का, कमीशंस लेने का वगैरह काम कर रहे थे, तो इसकी वजह से करप्शन बहुत बढ़ रहा था। ठीक है, Warren Hastings was Was not satisfied with the plan of 1780 and always thought about improving the judicial plan और जुडिशियल सिस्टम इन इंडिया। यानी कि वॉरेन हेस्टिंग्स जो थे ये पिछले प्लान्स की तरह इस प्लान से भी उतना खुश नहीं थे और क-, मौका ढूंढ रहे थे बस कि कहीं ना कहीं मैं इसे इम्प्रूव कर पाऊँ। ठीक है, ऑन 29 सितंबर 1780 ने क्या किया, वॉरेन हेस्टिंग्स ने काउंसिल में प्रपोज किया कि जो चीफ जस्टिस हैं सर एलिजा एम्पे, उन्हें उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि वो जो है सदर दीवानी अदालत, ठीक है, यानी कि apex court, civil apex court, उसका चार्ज ले ले। इम्पे ने क्या किया, सर एलिजा एम्पे ने इस ऑफर को एक्सेप्ट किया। He remained in Sadar Adalat for a year. वो एक साल तक उस अदालत में रहे, सदर अदालत का उन्होंने चार्ज लिया, लेकिन उस एक साल में उन्होंने कई सारे रिफॉर्म्स किए इन सदर अदालत ओवर here. ठीक है, Impey drafted many regulations to reform the Adalat. बहुत सारे रेगुलेशंस जो हैं उन्होंने अदालत में किए, बहुत सारे रिफॉर्म्स उन्होंने किए। 3 नवंबर 1718 को उन्होंने फर्स्ट रिफॉर्म, रिफॉर्म किया। Regulation was passed to regulate the procedure of Diwani Adalat, यानी कि एक डिटेल्ड प्रोसीजर होगा, एक डिटेल्ड रेगुलेशन होगा दीवानी अदालत के, दीवानी अदालत को एडमिनिस्टर करने का एक प्रॉपर प्रोसीजर होगा। ये उनका फर्स्ट रिफॉर्म था। तो इस रूल के अकॉर्डिंग जो मोफ्यूसल जज थे had to decide the facts, he was allowed to take the help of Hindu pandits और Muslim mullah if it is was necessary to understand the cause और केस ओवर here. तो यहाँ पे मोफ्यूसल जज जो थे वो फैक्ट्स डिसाइड करेंगे, साथ ही में जो हिंदू पंडिट्स हैं, जो भी मुस्लिम मुल्लाज हैं, वो उनकी अगर ज़रूरत पड़ी किसी केस में, किसी मैटर में, डिस्प्यूट में, तो वो क्या करेंगे, उनकी हेल्प लेंगे। Impey compiled civil procedure code for the guidance of the Sadar Adalat and mofussil Diwani Adalat. तो एक बहुत ही अच्छा सा एक स्ट्रॉन्ग सिविल प्रोसीजर कोड जो है इम्पे ने क्या किया, कंपाइल किया। It was the first code of civil procedure to be prepared in India. जैसे कि मैंने कहा first code of civil procedure India में प्रिपेयर किया गया है और ये है सर एलिजा इम्पे की बदौलत। It was formulated और promulgated by the council on July 5, 1781 in the form of a regulation. ठीक है, ये रेगुलेशन की तौर के एक ऑफिशियल स्टेटस इसे मिला जुलाई 5, 1781 को। It was the digest of the civil rules. The code consolidated at one place a detailed procedure, a detailed civil procedure. बिखरा हुआ, टूटा हुआ ऐसा प्रोसीजर कोड नहीं था, बल्कि कंपाइल्ड किया हुआ एक consolidated civil procedure code India को मिला। The code contained 95 clauses and with it all the previous regulations related to the civil procedure were repealed. और 95 क्लॉजेस के साथ पिछले जो भी प्रीवियस रेगुलेशंस थे उन्हें रिपील कर दिया गया और इन्हीं प्रोविजंस को इम्प्लीमेंट करेंगे हेंसफोर्थ, ये तय किया गया।
This code was translated in Persian and Bengali language that time. ठीक है, पर्शियन और बंगाली लैंग्वेज में इस कोड को ट्रांसलेट किया गया है उस समय। इंडिया में Impey was doing a great job, बहुत अच्छा काम सर एलिजा इम्पे कर रहे थे। बट इन इंग्लैंड पीपल जो है वो खुश नहीं थे उनके काम से, क्योंकि ये रीजंस हैं, कुछ इन रीजंस की वजह से जो है इंग्लैंड के पीपल जो थे वो खुश नहीं थे, या जो इंग्लैंड की सरकार है या जो गवर्नमेंट जो क्राउन है वो खुश नहीं था। क्यों? देखिए, Impey was appointed as the Supreme Court जज to monitor the company affairs in India. ठीक है, इम्पे को सुप्रीम कोर्ट का जज करके बना दिया गया था, अपॉइंट किया गया था ताकि वो कंपनी के अफेयर्स जो भी इंडिया के हैं वो मॉनिटर कर सके। लेकिन इंडिया में इम्पे ने क्या किया, वो एज अ कंपनी सर्वेंट का काम उन्होंने शुरू कर दिया। जब उन्होंने एज अ जज ऑफ द सदर अदालत का जो भी ऑफिस है वो एक्सेप्ट किया, तब वो क्या बन गए, कंपनी के सर्वेंट बन गए। Accepting this violated the regulation act. जो रेगुलेशन एक्ट था वो उन्होंने क्या किया है, इम्पे ने वायलेट किया है। Because of the other job they believe that Impey would not do justice with the job of the Supreme Court. यानी कि एक तरफ वो सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पे बैठे हैं, जबकि जहाँ से वो जो कंपनी अफेयर्स हैं वो सुपरवाइज कर रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं, रेगुलेट कर रहे हैं, और दूसरी तरफ कंपनी के ही सर्वेंट बनकर सदर अदालत को मैनेज कर रहे हैं, सदर अदालत के जज बन चुके हैं। तो यहाँ कहीं ना कहीं ऐसा लगने लगा आ, कि ये जो है ये अपनी सुप्रीम कोर्ट वाली जो सर्विस है, ये जॉब है, इससे जस्टिस नहीं करेंगे। Because of all above reasons third May 1782 को in England House of Commons में adopted a resolution requesting the crown king to recall the Impey to answer the charge of having accepted an office and violating the regulating act. यानी कि थर्ड मई 1782 को हाउस ऑफ कॉमन्स में रिजोल्यूशन पास किया गया और कहा गया कि इम्पे को वापस बुला लो और उन्हें इन सभी चीज़ों के जवाब देने के लिए कहो कि क्यों उन्होंने दूसरा ऑफिस एक्सेप्ट किया, क्या रीज़न था एंड ऑल। आफ्टर दिस इम्पे क्या गए, इम्पे ने इंडिया लेफ्ट किया ऑन थर्ड दिसंबर 1782, वो छोड़ गए इंडिया। रिगार्डिंग लेकिन जो है इम्पे जब तक यहाँ तक थे, एक साल का जो पीरियड था, उन्होंने क्रिमिनल सिविल जस्टिस में बहुत, या सिविल जुरिस्डिक्शन जो था उनका सिविल मैटर्स रिलेटेड, उन्होंने इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिफॉर्म किए हैं। Regarding criminal justice system Warren Hastings ने कुछ स्टेप लिए हैं 1780 के प्लान में। देखिए, machinery was created for the purpose of arresting criminals and bringing them before the Faujdari Adalat for the trial. एक प्रॉपर मशीनरी बना दी गई कि क्रिमिनल्स को ऐसे पकड़ना है, यहाँ पे फौजदारी अदालत में प्रेजेंट करना है। ये जो सिस्टम है, ये जो प्रॉपर मशीनरी है, ये इंडिया में इससे पहले कभी एग्जिस्टेंस में नहीं थी। एक नया डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश करना, मतलब फॉर्मुलेट हुआ, ऑफिस ऑफ द रिमेम्ब्रेंसर। ये जो ऑफिस है, ये जो डिपार्टमेंट है, ये नया था, was created at Calcutta to keep watch on the functioning of the criminal अदालत। तो ये जो ऑफिस है ये क्रिमिनल अदालत पर मॉनिटर करता था, उनकी फंक्शनिंग पर सुपरवाइज करता था। The department was to work under the governor general. The head of the department was known as the remembrancer of the criminal courts over here. Governor general के अंडर काम करता था। हेड ऑफ द डिपार्टमेंट कौन था? Remembrancer of the criminal courts over here.
All the criminal courts were required to send the periodical reports to this department. जो भी क्रिमिनल कोर्ट्स थे, ठीक है, सदर फौजदारी अदालत, निज़ामत अदालत या फिर आप ले लीजिए मोफ्यूसल फौजदारी अदालत, इन क्रिमिनल कोर्ट्स को क्या करना पड़ता था, पीरियोडिकल रिपोर्ट जो है इस रिमेम्बरेंसर का डिपार्टमेंट जो है इन्हें सेंड करना पड़ता था। Everything was done as per the Muslim criminal law. तो क्रिमिनल मैटर्स के लिए Muslim criminal law specifically use किया जाता था उस समय। Still Warren Hastings was not happy with many things and wanted to reform them. Warren Hastings खुश नहीं थे कई सारी चीज़ों से और रिफॉर्म करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपना बेस्ट दिया। लेकिन जो कंपनी के हेड थे वो इनके व्यू से कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे थे कहीं ना कहीं। हमने रेगुलेटिंग एक्ट में और चार्टर्स में देखा था, वो अगर आपने वीडियोज़ नहीं दे-, देखे हैं वो भी देख लीजिएगा, आपको बहुत आसानी होगी आगे के जो भी, अ, चीज़ें हैं, चार्टर्स हैं, उन्हें समझने के लिए उन सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो यहाँ पे क्या है, कहीं ना कहीं हमेशा वॉरेन हेस्टिंग के अगेंस्ट ही रहते थे जो भी कंपनी हेड्स ले लीजिए या जो उनके कोलीग्स थे वो। Because of this criminal, uh, in criminal justice system everyone made money using the corrupt ways. तो यहाँ कोई डेवलपमेंट के लिए नहीं बैठा था, यहाँ सब ने अपना सेल्फिश मोटो अकम्प्लिश करने की कोशिश की, सब ने अपना अपना फ़ायदा देखा यहाँ पे और सिर्फ पैसा बनाया करप्ट वे से और कुछ डेवलपमेंट करने की ज़्यादा कोशिश नहीं की। वॉरेन हेस्टिंग करना चाहते थे लेकिन उन्हों को उनको करने नहीं दिया, क्योंकि बहुत बार ऐसा हो जाता है कि मेजॉरिटी विंस, ठीक है, तो यहाँ पे भी ऐसा ही होता रहा। देखिए conclusion, Warren Hastings did his best to reform the judiciary and tried hard to make an absolutely stunning machinery of law in India. Some defects definitely did remain in his judicial plan, लेकिन ओवरऑल इन्होंने बहुत ही अच्छे स्टेप्स लिए हैं इंडियन, इंडियन जुडिशरी में, ताकि इंडियन जुडिशरी को एक लॉ के फील्ड में एक अच्छी पोजीशन मिल सके। तो ये है 1780 का judicial plan of Warren Hastings over here. बहुत ही आसानी, आसानी से या आसान लैंग्वेज में समझाने की कोशिश की है। 1772, 1774 एंड 1780 ये प्लान अंडर एस्टिमेट मत कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है, लीगल हिस्ट्री में और एग्जाम्स में भी बहुत बार पूछे जाते हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं, वापस से कहूँगी प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। अगर आपको आज का ये सेशन अच्छा लगा है, please do like, share, subscribe to my YouTube channel and also don't forget to subscribe and also don't forget to press the bell icon. Okay, और जो भी आपके डाउट्स हैं आप comment सेक्शन के थ्रू बता सकते हैं। Thank you so much.